वेल्कम टू फैक्ट आयकन दिमाग हमारी पूरी बोड़ी को कंट्रोल करता है ये तो आप सबको पताई होगा आईए दिमाग के बारे में आपको कुछ फैक्ट बताता हूँ क्या आपको पता है कि खराब हैंड राटिंग वाले अच्छे हैंड राटिंग वालों से ज़ादा बुद्धिमाण होते हैं जी हाँ आपने सही सुना आम तोर पर ये माना जाता है कि बुद्धिमाण लोगों की हैंड राटिंग खराब होती है क्या आपको पता है आपका दिमाग एक्चुली में बड़ा और छोटा होता रहता है दिमाग इंसानी सरीर का सबसे जटिल अंग यानि की कॉंप्लेक्स अंग है ब्रह्मांड में जितने तारे हैं उससे ज़्यादा नियोरोंस तो आपके दिमाग में मौजूद है और इनके बीच में हर सेकेंड अर्बो खर्बो कनेक्शन अभी रियल टाइम में आपके वीडियो देखते देखते बन रहे हैं जिसके चलते आप अभी सोच रहे हो परते एक इंसान का दिमाग दूसरे इंसान के मुकाबले अलग होता है पर कुछ बाते हैं जो सम्मे कॉमन होती है और ये रहस से हर एक इंसान के दिमाग में होता है दिमाग की सक्तियों के बारे में तो आप जानते ही हैं पर ऐसे कई रहस से भी हैं जो कि आँके फार देने वाली हैं आपका दिमाग जितना पावरफुल और इंट्रेस्टिंग है उतना ही रहस समय भी है दर असल रिसर्च में पता चला कि जिनकी हैंडराइटिंग अच्छी होती है उनकी इंटेलिजेंस आम तोर पर सामानने होती है क्योंकि उनका दिमाग और उनका हाथ दोनों एक ही स्पिर से काम कर रहा होता है और जिन लोगों की हैंडराइटिंग घराब होती है वो एक्चुली ज़्यादा स्मार्ट होते हैं क्योंकि उनका दिमाग उनके हाथों से ज़्यादा तेजी से काम कर रहा होता है सुनने में अजीब लग रहा है पर इसके पीछे का सैंस भी जान लीजिए आपका हाथ जितनी स्पिर से काम करता है उससे ज़्यादा तेजी से जब आपका दिमाग काम करने लगता है तो दिमाग से हाथ तक जो सिगनर कनेक्शन होता है वो ठीक से नहीं हो पाता और इसलिए आपके हैंड राइटिंग खराब हो जाती है सरल भासा में जिनका दिमाग बहुत ही तेजी से काम करता है उनकी हैंड राइटिंग बहुत ज़्यादा खराब होती है क्योंकि उनका दिमाग उनके हाथ के मुकाबले ज़्यादा इस्पिट से काम करता है और सिगनल भेजने लगता है ऐसा कई लोगों में क्यों होता है ये एक बड़ा रहसे है क्योंकि सरीर का हर एक भाग एक साथ काम करता है और सिंख होता है पर कई लोगों में दिमाग ज़्यादा तेजी से काम करता है ये एक एस्टोनेशिंग फैक्ट है ये थी आज की जानकारी आई होप आपको पसंद आई होगी ऐसे इंट्रेस्टिंग जानकारी और फैक्ट के लिए वीडियो को लाइक कीजी और चैनल को सब्सक्राइब कीजी जेहिं